पिछले दस दिनों से प्रदेश भर के सरकारी अस्पतालों में चल रही रिजिदेंस डॉक्टर्स के अर्ताव शुक्रवार देर दाज समाप्त हो गई शनिवार सुबे से प्रदिश के सभी साथो मेडिकल कॉलेजेस और अस्पतालों में रेजिडेंस डॉक्टर्स आम दिनों की तरह काम पर आ गए हरताल को लेकर शुक्रवार सुबे जैपुर में चिक साथ स्वास विभाद के मुख्य शासन सेचिव वीनु गुपता के अधिक्षता में विशेश बैठक बिलाए गई बैठक में जैलन प्रिंसिपल और अधिक्षक डॉक्टरा नील चैन साइथ साथो मेडिकल कॉलिज के रेजिडेंस अस्वेशन की प्रतिनिती और अन्य अधिकारी शामिल हुए अजमे रेजिडेंस अस्वेशन अधिक्षी डॉक्टर सतेंदर सिंग नरुका ने बताया कि बैठक में दो पुलिस कर्मियों को लाइन हाजिर और अन्य के खिलाब चांच कर कारवाई का आश्वासन दिये जाने के बाद सभी रेजिडेंस ने हर्टाल खत्म करके काम पर आ गए हैं कल की वारता जो हमारी सक्रेटरियेट में हुई सक्रेटरी मेडिकल एजूकेशन से बढ़ी सकारात्मक रही हमारी सारी मांगे और उनको मान लिया गया है लगबग सारी बाते जो हैं हमारी मान लिगे हैं हम प्रसंद करवेई से संतूस्ठ हैं और हम आगे भी आशा किसी सखारात्मक महुल से हमारी बाते सुनेंगे और उनको कारे भहिशकार पर जाने से पहले ही पूर्ड करेंगे ता कि जंता को और हमें कोई दुबारा तक्लीफ ना हो अजमेर में ये जो कारे भहिशकार है क choking 8 दिन चला प्रदेश भर में जो एकरे में इशकार है करीब तीन दिन चला उसके बाद जाकर प्रसाशन ने हमारी सारी बाते हमारी है अब एठक में सभी रेजिदेंस ने एक ही बात कही कि राज के जनाना चिकेट साले में पुलिस कर्मियों द्वारा किया गया वहार गलत है किसी रेजिदेंस की कोई शिकायत है तो पहले पुलिस कर्मियों को वहां के एचोड़ी या दिक्षक को शिकायत देनी चाहिए सीधे ही लेबर रूम में आकर प्रसुताओं के लच्चा भंग करने के साथ ही वहां अबदरता करना गलत है अब विश्यों में ऐसी कुन रावत्ती ना हो स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के रेए यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिए और इस वीडियो को लाइक वर शेयर करें